कुर्मी लोग आदिवासी बनना चाहते हैं, तो भारत देश में कोई भी जाति समूह ST, SC, OBC बनने का मांग रख सकता है, बन भी सकता है यदि भारत सरकार और राज्य सरकार उसकी अनुशंसा करेगा, जांच पड़ताल के बाद उसको बनाएगा, तो ये भी आदिवासी बन सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं एक राजनीतिक बात ये कहना चाहता हूँ, इन लोगों को बिहार, बंगाल, उड़ीसा में, झारखंड में JMM party, Orissa में BJD party और बंगाल में TMC party, इन लोगों ने वोट के लालच से इनको उलझा के झांसा दे के कि हम तुमको आदिवासी बनाएंगे, और ये लोग बम बम है और रेल रोड चक्का जाम में भी ये पार्टियों का साथ है। चूँकि इन लोग लिख के दे दिए हैं भारत सरकार को कि इनको ST बनाया जाए, तो मान लिया अभी कुर्मी महतो ST बन जाएंगे, कल को तेली, बनिया, कुम्हार, गोप, गौड़ बहुत सारी जातियां हैं, वो भी बोलेंगे तब हमको भी बनाओ, हमने क्या कसूर किया है, बोलेंगे और बोल सकते हैं और विचार करना भी पड़ेगा। तो हम जैसे असली आदिवासी संताल, मुंडा हो, उरांव, खड़िया, भूमिज इत्यादि जो है वो तो मारे जाएंगे। अभी हमारे लिए एक प्लेट खाना है, 10 आदमी आ जाएंगे खाने के लिए, तो बचेगा क्या? तो इस बात के लिए हम भारत सरकार और बड़ी पॉलिटिकल पार्टी JMM, TMC, BJD आदि से आग्रह करेंगे, आप किसी को भी वोट के लालच से, राजनीतिक स्वार्थ और अपने लाभ के लिए किसी को भी आदिवासी मत बनाइए। उसको जांच पड़ताल कीजिए, उसके लिए ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं, एंथ्रोपोलॉजिकल स्टडी के व्यवस्था हैं, हिस्टोरिकल स्टडी के उसके तरीके हैं। उसके बाद ये भी ध्यान रखिए कि हम भारत के आदिवासी आज से नहीं, अंग्रेज़ों के समय से हम सूची में हैं और हमको अंग्रेज़ लोग लड़ाई भिड़ाई संघर्ष के कारण पहचानते हैं। हमारी अलग भाषा, संस्कृति और जाति आदि का आधार है, तो इन आधारों से इसको देखा जाए। तो ये जो तीन पॉलिटिकल पार्टी इन तीन राज्यों में है, हम इसके खिलाफ हैं। और यहाँ पर एक पॉलिटिकल बात हम ये भी कहना चाहेंगे, JMM party गुरुजी शिबू सोरेन, हेमंत सोरेन के नाम से करीब 40-50 साल से ये लोग पावर में हैं। राज बनने के बाद 22 साल में ये लोग 5 बार मुख्यमंत्री बने, हर बार विपक्षी दल का लीडर कब्जा इन्हीं के हाथ में है। लेकिन यहाँ पर ना आदिवासी का सरना धर्म को मान्यता मिला, ना संताली भाषा जो 8वीं अनुसूची में शामिल है प्रथम राजभाषा का दर्जा मिला, ना CNT का SPT कानून का रक्षा होता है, जमीन रोज लूट हो रहा है, रोज विस्थापन पलायन हो रहा है, रोजगार यहाँ के लोगों को नहीं मिल रहा है। तो आखिर ये जो गुरुजी शिबू सोरेन, हेमंत सोरेन नीतिगत आदिवासियों के लिए क्या किया? और आदिवासी समाज सुधार का काम भी इन्होंने नहीं किया। ये केवल वोट और नोट का राजनीति करते हैं सत्ता के लिए, आदिवासी समाज की उत्थान और प्रगति के लिए नहीं। तो आदिवासी समाज में आज भी नशापन, अंधविश्वास, डाइन प्रथा, वोट को हाड़ियाँ दारू चखना में बेचने की परंपरा और प्रवृत्ति और भी बहुत कुछ, ईर्ष्या द्वेष। और हर आदिवासी गांव में जो आदिवासी का मुखिया होता है वो अनपढ़ आदमी, पियक्कड़ आदमी, संविधान कानून कुछ जानता नहीं है, सब जो लुटेरों का वो दलाल बन जाता है। इन सारे लोगों को JMM पार्टी ऑक्सीजन देके आगे बढ़ाता है। तो हमारा कहना है ये 22 वर्षों में JMM को बहुत मौके मिले, लेकिन वो केवल सत्ता के लिए। और वो क्या करता है, और एक मामला, चूँकि मुसलमान और ईसाई बने जो आदिवासी हैं वो बीजेपी के से उनको डर लगता है, तो वो लोग JMM या कांग्रेस का गला पकड़ते हैं, छत्र छाया में जाते हैं। तो JMM पार्टी आदिवासी के नाम से वोट तो लेता है सबसे ज़्यादा, और हम सरना आदिवासी को धोखा देता है सबसे ज़्यादा, क्योंकि उसका वोट बैंक सुरक्षित है मुसलमान और ईसाइयों के द्वारा, और लालू जी के कारण से कुछ पिछड़ी जाति का वोट भी। तो अभी भी चुनाव हो जाए, जबकि इतना करप्शन का मामला hemant soren और खानदान के सामने आ गया है, प्राइमा फेसी फैसला कब होना है अलग बात है, लेकिन प्रमाणित लगभग हो गया कि मामला बिल्कुल है। तो तब भी यदि चुनाव हो जाएगा तो यही लोग जीतेंगे, बीजेपी नहीं जीत सकती है। तो यहाँ पर हम बीजेपी के बारे में ये कहना चाहेंगे कि नरेंद्र मोदी जी का डंका देश में दुनिया में बज रहा है, लेकिन झारखंड में ये डंका फुस हो जाता है, क्योंकि यहाँ आदिवासी नेता बीजेपी में हैं, बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा, कड़िया मुंडा, जोएल उरांव और भी बहुत सारे, लेकिन इनके पास आदिवासी मुद्दा नहीं है, खाली विकास विकास बोलते हैं, और उस विकास में CNT SPT को भी गला घोंटना इनका विकास है। तो जब तक बीजेपी यहाँ मजबूत नहीं होगी तो JMM और UPA को कोई टक्कर नहीं दे पाएगा, और नतीजा हम आदिवासी मारे जाएंगे, जैसे अभी हम मर रहे हैं। तो हमारा कहना है मोदी साहब देश में आपने अपने को स्थापित किया, दुनिया में भी कुछ लोगों को पसंद नहीं है मोदी साहब, वो उनका अपना मामला है, लेकिन यथार्थ तो यही है। तो उस मोदी को, उस बीजेपी को झारखंड में मजबूत होना चाहिए, नहीं तो ये JMM वाले और बाकी जो UPA वाले मिल के सबको आदिवासी बना देंगे, हम असली आदिवासी को ख़त्म करवा देंगे, तो इससे हम बचेंगे कैसे? ये तो पॉलिटिकल पावर है, तो हमको भी एक पॉलिटिकल पावर की ज़रूरत है, और वो बीजेपी ही हो सकती है। ऐसा कुछ नहीं है, मेरे पास अभी डॉक्यूमेंट है, हम बता सकते हैं कि वो ST में नहीं थे, लेकिन मैं उस विवाद पर अभी नहीं जाना चाहता हूँ। मेरा कहना है वो यदि कन्विंस्ड हैं कि हमारे पास तथ्य हैं, तर्क हैं, प्रमाण है, डॉक्यूमेंट्स है, एविडेंस है, तो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जाएं, वहाँ स्थापित करें और तुरंत ST में बहाल हो जाएंगे। ये रेल रोकना, ये पार्टी वो पार्टी का नतमस्तक होना, इसका ज़रूरत नहीं है। और ये जो अभी कुर्मी आंदोलन हुआ तो अब आदिवासी लोग यहाँ बैठे हैं, तैयारी कर रहे हैं कि हम भी ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। मैं उसके पक्ष में नहीं हूँ।
हम कुर्मी महतो के खिलाफ डायरेक्ट संघर्ष करने के पक्षधर नहीं है। हम ये तीन पार्टी जो इनको बहला फुसला के अपने वोट के लालच के लिए ऐसा किया है, कल को और भी जातियों को ये लोग ऐसा करेंगे। लेकिन हाँ, हम आदिवासी हैं, असली आदिवासी हैं, तो हमको हमारी अस्तित्व और भविष्य का चिंता तो है ना। तो चिंता को हम पॉलिटिकली, लॉजिकली, कॉन्स्टिट्यूशनली हम सामने रखेंगे। और ये जो आदिवासी थे पहले, मुझे लगता है उतना सच बात नहीं है, क्योंकि मेरे पास 1931 का सेंसस ऑफ इंडिया हमने फोटोकॉपी करके लाया है, 1901 का भी सेंसस का हमारा रिपोर्ट है, वहाँ पर 24 जातियों को उन लोगों ने इंपीरियल डाटा में 17 और 18 में रखा है, जहाँ कुर्मी नहीं है। अभी आप लोग थोड़ा उसको देख सकते हैं।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।